नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नवीन कुमार और आज की कहानी कर्नाटक की उत्तर कन्नड़ से है। ये घटना 10 जून 2001 की है। उत्तर कन्नड़ में एक इलाका है होन्नावर। 10 जून 2001 की सुबह कर्नाटक के होन्नावर इलाके में कुछ लोग एक सुनसान जगह से गुजर रहे थे। तभी उन्होंने झाड़ियों के पीछे एक लाश देखी। ये देखकर इलाके में हड़कंप मच गया और तुरंत पुलिस को सूचना दी गई। पुलिस मौके पर पहुंची और लाश की जांच शुरू की, लेकिन उन्हें कोई पहचान पत्र या अन्य सामान नहीं मिला। लाश की कोई शिनाख्त नहीं थी। बस सिर्फ एक था कि लाश ने जो कमीज पहन रखी थी, उस कमीज के ऊपर एक लेबल लगा हुआ था, यानी उस कमीज के कॉलर पर सिंधु पुत्तुर 21376 ये लेबल पे लिखा हुआ था। पुलिस ने लाश को पोस्टमार्टम के लिए सरकारी अस्पताल भेज दिया। जांच के दौरान पुलिस ने इस टैग को ध्यान में रखकर पुत्तुर पुलिस थाने से संपर्क किया। उन्होंने पाया कि एक दिन पहले ही वहां एक आदमी की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई गई थी। पुलिस ने उस गुमशुदा व्यक्ति के परिवार से संपर्क किया और कहा, हमें एक लाश मिली है, आप एक बार अस्पताल आकर लाश की शिनाख्त कीजिए। उसी दिन परिवार सरकारी अस्पताल के मुर्दा घर पहुंचा। लाश की पहचान विश्वनाथ राय के रूप में होती है, जो एक फाइनेंस फर्म के मालिक थे। एक दिन पहले ही 9 जून 2001 को विश्वनाथ राय की पत्नी मल्लिका राय ने पुलिस थाने में उनकी गुमशुदगी की शिकायत दर्ज कराई थी। अपनी शिकायत में मल्लिका ने बताया था कि उनके पति दो दिनों से लापता हैं। आखिरी बार अपने पति से 7 जून को उनकी बात हुई थी और उस समय वो अपनी फाइनेंस फर्म शिवा फाइनेंस के मैनेजर विश्वनाथ शेट्टी के साथ थे। जब उन्होंने दोबारा फोन किया तो उनके पति का मोबाइल शेट्टी ने ही उठाया। उसने बताया कि यहां बारिश हो रही है, इसलिए वो लोग रुके हुए हैं। जब मल्लिका ने मोबाइल अपने पति को देने के लिए कहा तो शेट्टी ने फोन काट दिया। गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करने के बाद पुलिस तफ्तीश शुरू करती है। अब इस शिकायत में एक चीज साफ थी कि विश्वनाथ राय पत्नी को बताकर अपने मैनेजर विश्वनाथ शेट्टी के साथ गए थे। पत्नी ने अगले दिन फोन किया। विश्वनाथ शेट्टी ने फोन उठाया, लेकिन उसने कभी भी उनके पति से उनकी फोन पर बातचीत नहीं कराई, बल्कि फोन काट दिया। तो शक के घेरे में विश्वनाथ शेट्टी थे। तो गुमशुदगी का केस अब कत्ल के मामले में तब्दील हो गया। पुलिस ने आईपीएस की धारा 302 मर्डर का केस दर्ज किया। केस की तफ्तीश शुरू की। पुलिस को लगा कि ये मामला चुटकियों में सुलझ जाएगा। लाश की भी पहचान हो चुकी है और कातिल का नाम भी पता था। कातिल के घर जाएंगे, कातिल को पकड़कर जेल में डाल देंगे। लेकिन पुलिस को जितना मामला आसान लग रहा था, उतना ये मामला आसान नहीं था। पुलिस की एक टीम शेट्टी के घर जाती है। शेट्टी के घर में केवल उनकी बीवी और छह साल का बेटा मिलता है। पुलिस कहती है।
शेट्टी को बुलाइए, उनको थाने ले जाना है, उनके ऊपर कत्ल का इल्जाम है। कत्ल का नाम सुनते ही शेट्टी की बीवी घबरा जाती है। वो कहती है कि शेट्टी भी दो दिन से लापता है। सात जून को शेट्टी ने फोन पर बताया था कि उसका एक दोस्त कुवैत से आया है और वो विश्वनाथ राय के साथ मंगलुरु जा रहा है। उसके बाद से उनकी कोई खबर नहीं, उनका भी फोन बंद है और हमें कोई जानकारी नहीं है वो कहाँ है। हम भी बहुत परेशान हैं। शेट्टी की बीवी से ये भी पता चला कि उन्होंने भी एक मिसिंग कंप्लेंट डाल रखी है। पुलिस भी ये सुनकर हैरान हो जाती है। विश्वनाथ शेट्टी भी गायब। अब बड़ी अजीब उलझन में थी। पुलिस को यह भी डर था कि कहीं ये दोनों किसी साजिश का शिकार तो नहीं हुए, कहीं ये डबल मर्डर तो नहीं, क्योंकि दोनों साथ में थे। दोनों तभी से गायब भी है। एक ही तो लाश मिली है, लेकिन दूसरा गायब है। अब पुलिस आसपास के तमाम पुलिस स्टेशन से कोई और लावारिस लाश मिली हो, इसकी जानकारी इकट्ठा कर रही थी, लेकिन ऐसी कोई लावारिस लाश मिली नहीं। पुलिस शेट्टी की तलाश करना जारी रखती है। तभी उनको शेट्टी की कार मंगलुरु में कादरी पार्क के पास खड़ी मिलती है, लेकिन शेट्टी का कोई सुराग नहीं मिलता। शेट्टी की तलाश में पुलिस आसपास के सभी जिलों में रहने वाले उसके दोस्तों और रिश्तेदारों के घर पर टीमें भेजती हैं, लेकिन शेट्टी का कुछ पता नहीं चलता। पुलिस अब शेट्टी के फोन को भी ट्रैक पर लगाती है। पुलिस अपने तरीके से उसे तलाश करने की पूरी कोशिश करती है, लेकिन पुलिस के हाथ खाली ही रहते हैं। वक्त बीतता है और अगले कुछ सालों में ही विश्वनाथ राय हत्याकांड की फाइल ठंडे बस्ते में चली जाती है। 2012 में जिले के एसपी एसडी शरणप्पा सभी थानों के इंचार्ज को बुलाया और एक मीटिंग की। उन्होंने कहा कि मुझे हर पुलिस स्टेशन के जो अनसुलझे केस है, जिन्हें सुलझाया नहीं जा सका, उनकी डिटेल्स चाहिए। और उन्होंने आदेश जारी करते हैं कहा कि जितने भी अनसुलझे केस हैं उनकी फिर से तफ्तीश शुरू की जाए। अब पुलिस वालों को उनके ऑर्डर को फॉलो करना उनकी ड्यूटी थी। तमाम पुलिस स्टेशन की पुरानी फाइलों को खंगाला गया, ढूंढ ढूंढ कर पुराने केसेस की लिस्ट बनाई गई, एसएसपी साहब के दफ्तर में भेजी गई। फिर एक मीटिंग हुई, उन केसेस के ऊपर दोबारा नजर डाली गई और फिर उन केसेस में से ऐसे केस जो बेहद दिलचस्प थे और जिन्हें लगता था सुलझाया जा सकता था, अब तक क्यों नहीं सुलझा, उस पर खास नजर डाली गई। इत्तेफाक से उस वक्त उसी कर्नाटक के जिस पुत्तुर पुलिस थाने में ये केस दर्ज था, सितंबर 2012 में वहां पुलिस inspector Suresh Kumar P का तबादला होता है। तो इन्होंने एसएसपी के ऑर्डर के हिसाब से पुत्तुर पुलिस स्टेशन की पुराने फाइल को खंगालना शुरू किया। कुछ केसेस इन्होंने निकाले जो अनसॉल्व थे, एसएसपी के दफ्तर में भेजा गया। अब एसएसपी साहब ने उसमें से कुछ केसेस पे कहा कि इस पे आप लोग काम कीजिए। अब सुरेश कुमार ने कई केसेस में जो सबसे पहला केस चुना वो 2012 में करीब 11 साल पुराना हो चुका था, यानी 2001 का एक केस था।
यानी विश्वनाथ राय हत्याकांड का मामला इंस्पेक्टर सुरेश कुमार अपने हाथ में ले लेते हैं। अब विश्वनाथ राय की केस फ़ाइल इंस्पेक्टर साहब के सामने थी। तब नए इंस्पेक्टर सुरेश कुमार ने जब विश्वनाथ राय मर्डर केस की फ़ाइल पढ़ी तो इस केस के फ़ाइल को उन्होंने कई बार पढ़ा। उन्हें कुछ समझ में नहीं आया कि कैसे इस केस को सुलझाया जाए, लेकिन जिन लोगों ने इस केस की जाँच की थी, उन्होंने सब चीज़ें फ़ाइल में लिख रखा था। पुलिस ने काम बहुत अच्छा किया था। उस वक्त की बाकी हर चीज़ अपनी जगह पर फ़ाइल में मौजूद थी। वो फ़ाइल पढ़ते रहे पढ़ते रहे, कोई नई चीज़ मिल नहीं रही थी। कुछ दिन बीत गए, पूरा उनका ध्यान अब इस केस पर ही था। किसी तरह से इस केस को सुलझाना चाहते थे। दिन रात सोते जागते वो इस फ़ाइल केस के किसी क्लू के बारे में पता करना शुरू किया। अपने लोगों को भेजा कि पता करो यार, विश्वनाथ शेट्टी ने अपने फैमिली से कहीं कांटेक्ट किया कि नहीं किया। पूरे गाँव, मोहल्ले, दूर के रिश्तेदार, नज़दीक के रिश्तेदार हर जगह पता कर लिया। पिछले बारह साल से उसका कोई सुराग नहीं है। अब ये सितंबर 2012 में इस केस को खोलने का हुक्म दिया गया था। अब 2013 आ गया। इधर इंस्पेक्टर सुरेश कुमार को कोई कामयाबी नहीं मिल रही थी। उन्हें लग रहा था कि कुछ तो मिस हो रहा है। तभी एक रोज वो फिर से अब तक दर्जनों बार इस फ़ाइल को पढ़ चुके थे। एक बार फिर से पढ़ते पढ़ते अचानक दो लाइनों पर जाकर उनकी नज़र गड़ गई और इन दो लाइनों से उनकी आँखें चमक उठी। उन्हें लगा कि इस केस को सुलझाना है तो इन्हीं दो लाइनों पर फोकस करो। वो दो लाइन ये थी, जब विश्वनाथ शेट्टी को ढूँढने के लिए बारह साल बाद उन्होंने अपने सिपाहियों को उस इलाके में भेजा जहाँ वो रहता था तो पता चला कि वो कभी लौट कर नहीं आया। आज तक नहीं आया। उसकी एक मिसिंग कंप्लेंट भी है विश्वनाथ शेट्टी की। तो उसमें पुलिस ने क्या रिपोर्ट दाखिल की? तो इस पर कोई जवाब नहीं मिला। बारह साल से अनसुलझा रहा। ये सोचते ही वो फौरन उस पुलिस स्टेशन में पहुँचते हैं, जहाँ विश्वनाथ शेट्टी की वाइफ ने बारह साल पहले मिसिंग कंप्लेंट अपने पति की दर्ज कराई थी। मिसिंग कंप्लेंट में लिखा था कि सात जून को निकले और उसके बाद घर नहीं लौटे। वहाँ की सारे उस पुराने फ़ाइल को निकाला तो पता चला कि शुरुआत में दो जून को जब ये कंप्लेंट लिखाई थी, उसके बाद जून के महीने में और जुलाई के महीने में करीब पाँच से सात बार विश्वनाथ शेट्टी की वाइफ पुलिस स्टेशन गई। ये पता करने की उनके पति का कोई सुराग मिला ज़िंदा है नहीं है, क्योंकि विश्वनाथ राय की लाश मिली थी तो ये भी था कि कहीं मर तो नहीं गए। लेकिन बाकी जब रिपोर्ट पढ़नी शुरू की, जब इंस्पेक्टर सुरेश कुमार ने पता किया तो एक चौंकाने वाली जानकारी मिली। जानकारी ये थी कि जून से लेकर जुलाई अगस्त तक तो उनकी पत्नी कई बार थाने के चक्कर लगाए और अपने पति के बारे में, उसके केस के बारे में जानकारी हासिल करनी चाहिए। लेकिन उसके बाद धीरे धीरे उसने थाना आना बंद कर दिया। पिछले 11-12 सालों में उसने कभी थाने में जाकर ये जानने की कोशिश नहीं की उसके पति का क्या हुआ, वो मिला, उसकी कोई खबर मिली, ज़िंदा है भी कि नहीं, कोई लाश तो नहीं। अब ये बात इंस्पेक्टर को थोड़ा सा अजीब लगा कि एक शख्स जो गायब है और उसकी पत्नी 11-12 साल हो गए, कभी जाकर पता ही नहीं कर रही है पुलिस स्टेशन में कि मेरे पति की असलियत क्या, वो कहाँ है।
जिंदा भी है कि नहीं। अब इसी एक लाइन पे सुरेश कुमार ने अपना सारा फोकस विश्वनाथ शेट्टी की वाइफ की तरफ घुमा दिया। इसके बाद इंस्पेक्टर सुरेश साहब अपने कुछ युवा कांस्टेबलों की एक टीम बनाते हैं और शेट्टी की पत्नी और बेटे के बारे में जानकारी जुटाने का काम सौंपते हैं। सादी वर्दी में कांस्टेबल शेट्टी की पत्नी और बेटे इर्द गिर्द रहकर उनकी निगरानी करते हैं। तफ्तीश में पता चलता है कि शेट्टी की पत्नी कोर्ट की कैंटीन में काम करती है। अब विश्वनाथ शेट्टी की पत्नी के मोबाइल का पुलिस ने नंबर निकाला और उसके नंबर को ट्रैक करना शुरू किया, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। पुलिस ने उन तमाम नंबरों को खंगाला, लेकिन ऐसा एक भी नंबर नहीं मिला जो लगे कि संदिग्ध है और जिससे कभी कभी बात होती है। पुलिस ने आस पड़ोस के लोगों से, रिश्तेदारों से भी पूछ लिया, किसी ने विश्वनाथ शेट्टी को इन बारह सालों में देखा है या नहीं, लेकिन सब लोगों ने एक ही जवाब दिया, इस घर में सिर्फ मां और बेटे रहते हैं। बारह सालों में विश्वनाथ शेट्टी के बारे में कोई खबर नहीं मिली। बारह सालों में एक बार भी उसे देखा नहीं। अब बारह साल के बाद बेटा भी करीब सत्रह साल का हो चुका था, बड़ा हो गया था। पुलिस ने कहा कि अब बेटे के भी मोबाइल को खंगालते हैं। किसी तरह बेटे का भी नंबर मिल गया, उसका भी नंबर ट्रैक किया। उसके मोबाइल से भी ऐसा ही नंबर नहीं मिला जो शक के दायरे में आता हो। अब इंस्पेक्टर सुरेश कुमार को लगा कि यार बारह तेरह साल के बाद भी हमारे हाथ खाली रह जाएंगे। फिर भी उन्होंने अपने दो यंग कांस्टेबल को उस गांव में भेज दिया था जहां पे विश्वनाथ शेट्टी की बीवी और बेटे रहते थे। उनको कहा गया कि तुम वहां जाओ और उन दोनों पर नजर रखो, आस पड़ोस के लोगों से छोटी छोटी जानकारी इकट्ठा करो। अब दोनों यंग कांस्टेबल वहां गए। उन्होंने वहां के एक लोकल पुलिस से दोस्ती कर ली। अब उस कांस्टेबल के साथ कई हफ्ते उन्होंने गुजारे। पता चला कि विश्वनाथ शेट्टी का जो बेटा है, अब सत्रह साल की उम्र हो गई है। वो बहुत अच्छा क्रिकेट खेलता है, एक बेहतरीन ऑलराउंडर है और उस पूरे इलाके में जो भी क्रिकेट का बड़ा टूर्नामेंट होता है वो उसमें हिस्सा लेता है। वो एक टीम का पार्ट है और टीम का बड़ा अहम मेंबर है। इत्तेफाक से जिस इलाके में वो रहता था उस इलाके की जो पुलिस थी, जो थाना था, उसका भी एक कांस्टेबल उसी तरीके से यंग था और क्रिकेट का शौकीन था, तो वो भी क्रिकेट खेलता था और तमाम टूर्नामेंट में हिस्सा लेता था। और इसी क्रिकेट की वजह से वो विश्वनाथ शेट्टी के बेटे का दोस्त भी था, वो उसे जानता था। ये सारी बात दोनों कांस्टेबल को पता चली। उन दोनों कांस्टेबल ने इंस्पेक्टर सुरेश कुमार को बताई। जब ये खबर मिली तब उन्होंने कहा, ठीक है, उस कांस्टेबल से कहो कि उसके बेटे को अपने भरोसे में ले और शायद उससे कुछ उगलवा सके। तभी उन दिनों एक क्रिकेट टूर्नामेंट चल रहा था। अब कांस्टेबल जो है, लोकल कांस्टेबल से कहा गया था कि उसके करीब जाना है। माँ और बेटे का मोबाइल चेक कर लिया गया था, कुछ मिला नहीं। लोकल कांस्टेबल ने कहा, ठीक है, मैं आपको पूरी खबर ला कर दूंगा। एक रोज जब मैच चल रहा था तो बेटा चला गया बैटिंग करने के लिए और उसके सारे किट, मोबाइल सब वहीं रखे हुए थे।
जब वो बैटिंग कर रहा था। ये कांस्टेबल उस वक्त बाहर बैठा हुआ था। जब वो बाहर बैठा था तभी अचानक उसकी किट पर नजर पड़ी। जब एक फोन की घंटी बजी, उसने फोन उठाकर कट कर दिया। कट करने के बाद उसने ध्यान से देखा कि इसके पास तो दो फोन हैं। अब दो मोबाइल देखकर वो थोड़ा सा चौंका और फिर भी उसे लगा कि बच्चा है, आजकल लोग दो दो फोन रखते हैं शौक से। तो उसने फोन वापस रख दिया। उसके बाद जब वो खेल कर आया, उसने कहा, तुम्हारा फोन बज रहा था, मैंने उठाया नहीं, सिर्फ मैंने काट दिया। उसने कहा थैंक यू. उसके बाद वो चला गया। अब मैच के बाद हर दिन वो दो पुलिस जो पुटूर से आई हुई थी, स्पेशल कांस्टेबल इस कांस्टेबल को डेली पूछते थे। तो उन्होंने पूछा कि आज क्या हुआ, मैच में किसकी हार जीत हुई, कैसा खेला, और कोई बात बताओ, उससे कुछ बताया। कांस्टेबल ने कहा नहीं कुछ बताया। फिर उसने अचानक कहा कि वो जब बैटिंग कर रहा था, मैं उसके सामान के पास था, तो अचानक उसका फोन बजा था। मैं सोचा पहले उठाऊं, फिर मैंने सोचा ये गलत बात होगी, तो फिर मैंने काट दिया। तो उन्होंने कहा तुझे उठाना चाहिए था, क्या पता कोई क्लू मिल जाता। बोला नहीं, दूसरे का फोन कैसे उठाता। उसने ये भी बात बताई कि उस दिन उसके पास दो फोन देखे। जैसे ही ये दो फोन की बात सुनी, दोनों कांस्टेबल के कान खड़े हो गए, क्योंकि उन्होंने ऑलरेडी उसके एक फोन की सीडीआर निकाल रखे थे, माँ के भी और बेटे के भी, और उनमें से कुछ नहीं मिला। अब जैसे ही पता चला कि बेटे के पास दो मोबाइल हैं, तो ये बात उन्होंने इंस्पेक्टर को बताई। ये बात सुनकर इंस्पेक्टर को लगा कि शायद दूसरे फोन से कुछ सुराग मिल सकते हैं। इंस्पेक्टर सुरेश साहब ने कहा, किसी तरह से हमें उसका दूसरा मोबाइल नंबर मिल जाए तो हमारी जांच आगे बढ़ सकती है। अब उन्होंने उसके दूसरे फोन का पीछा शुरू किया। फिर एक क्रिकेट मैच हुआ और उस मैच के दौरान कांस्टेबल ने बेटे से कहा, तुम्हारे पास तो दो नंबर है, एक नंबर तो मेरे पास है, तेरा दूसरा नंबर भी मुझे दे दो, कभी इमरजेंसी हो तो काम में आएगा। उसने दूसरा मोबाइल नंबर भी दे दिया। जब दूसरा मोबाइल पुलिस के हाथ लगा तब उसकी सीडी यार निकाली गई। कॉल डिटेल रिकॉर्ड में शुरुआत में उसमें कुछ नहीं मिला। पहले तीन महीने ऐसे ही निकल गए, कोई फायदा नहीं हुआ। फिर एक साल की सीडीआर इंस्पेक्टर के टेबल पर थी और वो देख रहे थे कि उसमें कोई ऐसा नंबर नहीं मिल रहा है जिस पे शक किया जाए। लेकिन गहराई से जब स्टडी की गई तभी इंस्पेक्टर चौंकता है। वो देखता है इसमें से एक नंबर ऐसा है जो सिर्फ हर दो महीने के बाद एक कॉल करता है। आमतौर पर उन नंबरों को पुलिस ज्यादा ध्यान नहीं देती जो महीनों में एक बार कॉल करता है, जिसके बहुत ज्यादा कॉल आते हैं, तो उन पर ज्यादा शक होता है। खैर, पुलिस उस नंबर की जांच करती है, पर यहां पुलिस उस चीज को तो चेक कर रही थी। ज्यादा कॉल की, सबको छान मारा, कुछ नहीं मिला। एक कॉल ऐसा है जो साल में एक बार कॉल आए और हर दो महीने में एक कॉल आता था, उसको नजरअंदाज कर दिया। अब जब उन्होंने एक एक नंबर को चेक करना शुरू किया तो फिर उन्होंने देखा कि एक नंबर ऐसा था जो दो महीने में एक कॉल आया। फिर उस कॉल के ड्यूरेशन को देखा तो देखा कि जब भी ये कॉल आता है दो महीने में एक बार तो कम से कम बीस तीस मिनट तक बात होती है, और इतनी लंबी बात और किसी नंबर पे हुई नहीं है। अब दो चीजें पुलिस के सामने थीं।
एक तो एक कॉल था दो महीने में एक बार, और उस कॉल का ड्यूरेशन बीस तीस मिनट का था। अब उस नंबर को पुलिस सर्विलांस पर लगाती है। जब उस नंबर को पुलिस तलाशती है तो हर दो महीने में एक कॉल विश्वनाथ शेट्टी के बेटे के मोबाइल पर आता था। तो ये नंबर की लोकेशन तमिलनाडु के ईरोड इलाके में एक्टिव है। ये वो इलाका था जहां बहुत घना सत्यमंगलम जंगल है और जो कभी डाकू वीरप्पन के छिपने के ठिकाने के तौर पर बदनाम था। तफ्तीश में एक बात और पता चलती है कि ईरोड के अलावा ये नंबर कभी कभी तमिलनाडु के बॉर्डर से लगे कर्नाटक के चामराजनगर जिले में भी एक्टिव होता था। पुलिस को लगा कि ये तमिलनाडु के ईरोड से ये नंबर है, जहां से ये कॉल आता है तो वहां कौन हो सकता है। फॉरेन पुलिस की एक टीम को तुरंत ईरोड भेजा जाता है। पुलिस सिविल ड्रेस में उसकी तस्वीरें तस्वीरें वहां के लोगों को दिखाते हैं, उसे खामोशी से ढूंढते हैं। पुलिस वाले सिविल ड्रेस में ही, भाई इस बंदे को आपने कहीं देखा है? इत्तफाक से एक बंदा उस फोटो को देखकर पहचानता है, पर वो कहता, साहब आप जिसे ढूंढ रहे हैं वो नहीं है, ये तो राज साहब है, इनका नाम विश्वनाथ शेट्टी नहीं है। ये बात सुनकर उनके भी पैरों तले से जमीन खिसक जाती है। दरअसल शेट्टी को यहां राज के नाम से जाना जाता था और वो यहां राज फाइनेंस नाम से एक कंपनी भी चलाता था। उन्होंने कहा चलो उसी राज को ढूंढते हैं। अब वो वहीं पे एक घर में पहुंचते हैं। ये अगस्त 2014 की बात थी। जिस घर में पहुंचे घंटी बजाई, दरवाजा खुला, सामने वही तेरह साल पुराना विश्वनाथ शेट्टी खड़ा था। जैसी नजर पड़ती है पुलिस उसे अपने साथ लेती है और वापस पुत्तूर लेकर आती है। तेरह साल पुराना एक कातिल क्रिकेट मैच के थ्रू तेरह साल बाद पकड़ा गया। अब उससे पूछताछ शुरू हुई, आखिर तेरह साल तक ये छुपता कैसे रहा? उसने बताया कि विश्वनाथ की हत्या करने और उसकी लाश को फेंकने के बाद वो केरल के पलक्कड़ चला गया। यहां वो कोयम्बटूर के एक डॉक्टर के फार्म हाउस में काम करने लगा। उसके काम से खुश होकर डॉक्टर उसे पहले कोयम्बटूर और फिर ईरोड ले गया। यहां डॉक्टर का एक फार्म हाउस था। ईरोड में शेट्टी ने अपनी फाइनेंस कंपनी शुरू की और नाम बदलकर यहीं रहने लगा। मुझे मालूम था कि पुलिस लगातार मेरे घर, खास तौर पर मेरी बीवी और बेटे पर नजर रखती है, तो कभी कभार साल में एक बार मैं बीवी को यही तमिलनाडु में बुलाता था और यही अपने घर में भी नहीं बुलाता था क्योंकि खतरा नहीं चाहता था, तो वही एक छोटे से किसी कस्बे में ले जाता। वहां एक गेस्ट हाउस में हम दो तीन दिन तक बीवी और बेटे के साथ रहते, फिर वो अपने गांव चली जाती, मैं इधर रुक जाता। मैंने उनसे कह रखा था कि तुम लोग मुझे कॉल नहीं करोगे। हर दो महीने में एक कॉल करता था और जो बीवी और बेटे के नाम पे रजिस्टर्ड सभी के पास, दोस्तों परिवार के पास नंबर था, उस पे नहीं, बल्कि एक नया सिम था और वो नंबर किसी को पता नहीं था। तो उस सिम पे मैं दो महीने में एक बार कॉल करता था। लेकिन मुझे अंदाजा नहीं था कि क्रिकेट मैच की वजह से मैं पकड़ा जाऊंगा। विश्वनाथ शेट्टी खुद इस पूरी इन्वेस्टिगेशन के लाइन को सुनकर हैरान रह गया था। अब ये तो पता चला था इतने साल कहाँ था, लेकिन हत्या क्यों की ये पता लगाना था। हत्या के दिन विश्वनाथ और शेट्टी के बीच रुपयों को लेकर कुछ बहस हुई थी। इसके बाद शेट्टी बियर की दो बोतलें लेकर आया था। यहां से ये लोग विश्वनाथ के एक दूसरे घर पर गए थे।
और उनके साथ में कंपनी का एक और कर्मचारी सुभाष चंद्र भी था। पुलिस कहती है, जिस सुभाष चंद्र की तुम बात कर रहे हो वो जेल में बंद है। उसी ने हमें बताया था कि तुमने विश्वनाथ की हत्या की है। उसने ये भी बताया था कि सात जून को लोहे की रॉड से तुमने विश्वनाथ राय की हत्या की और इसके बाद लाश को अपने साथ कार में डालकर ले गया और होन्नावर इलाके में फेंक दिया। उसके बाद से ही हम तुम्हारे तलाश में थे। आखिरकार हमने तुम्हें 2014 में पकड़ लिया। शेट्टी को जेल में रखा गया। उसके बाद साल भर मुकदमा चलता रहा। 2021 में आखिरकार लोअर कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया। कत्ल के बाद इस कातिल ने जिस तरीके से कानून और दुनिया से खुद को छुपाया और उस छुपाने के लिए जो साजिश रची थी, इससे पता चलता है कि इसका दिमाग कितना शातिर है। इसलिए ऐसे कातिल के साथ रहम की कोई गुंजाइश बनती नहीं है, इसलिए इसे उम्र कैद की सजा दी जाती है। तेरह दिसंबर 2021 को दक्षिण कन्नड़ की अदालत ने शेट्टी को आजीवन कारावास की सजा सुनाई। इस कहानी से हमें कई महत्वपूर्ण सीख मिलती है। चाहे अपराध कितना ही पुराना और गूढ़ क्यों न हो, सच्चाई एक दिन सामने आ ही जाती है। न्याय में देरी हो सकती है, लेकिन सच्चाई को छिपाया नहीं जा सकता। इंस्पेक्टर सुरेश कुमार और उनकी टीम ने इस मामले को सुलझाने के लिए कितनी दृढ़ता और समर्पण दिखाया। वे हार मानने के बजाय निरंतर प्रयास करते रहे और आखिरकार अपराधी को पकड़ने में सफल रहे। पुलिस ने बहुत ही समझदारी और धैर्य के साथ इस मामले की जांच की। संदिग्धों पर नजर रखना, कॉल डिटेल्स की जांच करना और अन्य तकनीकी साधनों का उपयोग करना, इन सभी उपायों से उन्होंने अपराधी तक पहुंचने का रास्ता खोजा। इस कहानी से यह स्पष्ट होता है कि कानून अपने तरीके से काम करता है, चाहे कितनी भी मुश्किलें क्यों ना आए। कानून के हाथ लंबे होते हैं और अपराधियों को सजा दिलवाने में सक्षम होते हैं। शेट्टी ने अपने व्यक्तिगत और पेशेवर जीवन में किस तरह की जटिलताएं और भावनात्मक उथल-पुथलें झेलीं, यह भी इस कहानी का एक महत्वपूर्ण पहलू है। अपराध करने के बाद भी उसे अपनी पत्नी और परिवार के प्रति भावनात्मक लगाव था, जो उसकी गिरफ्तारी का एक कारण बना। किसी भी मामले को सुलझाने के लिए कड़ी मेहनत, प्रयास और संकल्प की आवश्यकता होती है। इंस्पेक्टर सुरेश कुमार और उनकी टीम ने यह साबित किया कि मेहनत और सही दिशा में प्रयास से किसी भी चुनौती का समाधान किया जा सकता है। ऐसी ही सच्ची और रोमांचक कहानियों के लिए हमसे जुड़े रहें। आपके सुझाव और प्रतिक्रियाओं का हमें इंतजार रहेगा। धन्यवाद और अगली बार फिर मिलेंगे एक नई कहानी के साथ। ध्यान रखें, सच्चाई की जीत हमेशा होती है।